नमस्कार, आप देख रहे हैं IndiaTV, आपके साथ मैं हूं मीनाक्षी जोशी।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रिया सिंह सोमवंशी। अभी वक्त है सुपरफास्ट 200 का, लेकिन इसी बीच एक बड़ी खबर बता दें, यूपी के गाजीपुर पर सबकी निगाहें टिकी हैं। पूर्वांचल के bahubali mukhtar ansari पर आज गाजीपुर के MP-MLA कोर्ट में बड़ा फैसला आने वाला है।
BJP विधायक krishnanand rai की 2005 में हत्या में कोर्ट आज अपना फैसला सुनाने जा रही है। गैंगस्टर एक्ट के तहत 2007 में एक FIR दर्ज कराई गई। 15 साल पुराने इस मामले में आज कोर्ट अपना फैसला सुनाने जा रही है।
2 अप्रैल को इस केस में बहस पूरी हो चुकी थी, जिसके बाद गाजीपुर की MP-MLA कोर्ट ने अपने फैसले को सुरक्षित रख लिया था। और अगर अफजाल अंसारी को 2 साल से ज्यादा की सजा हुई तो उनकी संसद सदस्यता भी जा सकती है, जो कि फिलहाल गाजीपुर से बीएसपी के सांसद हैं, जो कोर्ट पहुंच चुके हैं। वहीं मुख्तार अंसारी की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बांदा जेल से इस मामले को लेकर पेशी होगी।
आपको जानकारी दे दें, mafia mukhtar ansari पहले से ही बांदा की जेल में बंद है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मुख्तार अंसारी की पेशी होगी, जबकि उनके भाई अफजाल अंसारी कोर्ट में मौजूद रहेंगे। इस कानून के तहत अधिकतम 10 साल की सजा का प्रावधान है। 22 नवंबर 2007 को दर्ज FIR के साथ ही वाराणसी में नंदकिशोर रुंगटा अपहरण और हत्या में भी मुख्तार और अफजाल अंसारी का नाम आया।
अंसारी ब्रदर्स के खिलाफ गैंगस्टर एक्ट का मुकदमा दर्ज कराया गया है। मुख्तार और अफजाल का क्या होगा, आज इस पर फाइनल फैसला आना है। नवंबर 2005 में कृष्णानंद राय हत्याकांड को अंजाम दिया गया, जिसमें BJP विधायक समेत 7 लोगों की मौत हुई और 22 नवंबर 2007 को गैंगस्टर एक्ट को लेकर FIR दर्ज की गई थी।
गाजीपुर के MP-MLA कोर्ट में यह मामला करीब 16 साल से चल रहा है, जिसमें अधिकतम 10 साल की सजा हो सकती है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।